वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फत्य है सलोक महलाती जा अपणी प्रीतम मिल रहां अंतर रखां उरता आर सुवाव सा संग जी चल रही सिरी गुरु ग्रंसाय महराजी दी लड़ीवार विचार सरल स्टीक आप जी सर्वन करे हो सुपावन आंग नबेते सद्गरु किर्पा का रेहन सलोक महलाती जा तान गुरु अमरदास महराजी हे पाई हमेशा अपड़े परम प्रीम दे अस्पदरु परमात्मा नाल मिल करके रहना चाइदा है अते हुर के ये हिर दे दे अंदर प्रमेशर दे नामनू तार ताहरन करके रखना चाइदा है सालाही सोप्रब सदा सदा गुर के हेत प्यार उस वाहिगरु दी सालाही सिफ्ट करने जोग है सदा सदा दरंतर ही उस दी वडियाई कर दे रहना चाइदा है गुर जो सद्गुरां दे नाल मन करके हेत हेत तिसरीर करके प्यार करना चाइदा है नानक जिस नदर करे तिस मेल लए साई सोहा गण नार गुरु पात्षा जी कसन कर दे हान के जिस्ते सद्गुरु सहव जी ग्यान दी द्रिष्टी कर देन उसनू परमेशर आपने सरूप नाल मेल लेंदा है साईक ये उहो ही महात्मा रूप नार इस्त्री सुहागन सुहाग बनती है महला ती जा गुर सेवा ते हर पाई जा को नदर करे गुर पाई सद्गुरां दी सेवा टेहल ते द्वारा ही हरी परमेशर नू पाईदा है पावस दी प्रापती उंदिया प्रंतु गुरां दी सेवा उसनू प्रापत उंदिया जिसुते परमेशर किर्पा दृष्टी कार दिन्दा मानस ते देवते पए ते आया नाम हरे जिना ने हरी परमेशर दा नाम ते उना कीता है ओहो मानस मनुखा देही तों देवते पाव देवी गुणावाले हुए हैं जिमें एक संत सेवी गुर्मक ने सेवा कर दिया बहुत समाबतीत की था ओ आये होए हरेक महापुर्ख नुँ पुछिया करी के संत दे दर्शना दा की लाब है पाव की फाड है तम हात्मा अपने अपने त्रीके नाड़ दस दे रे पर इसदी तसली नावी गुरु नानक सहब जी ने इसदी सेवा नु फाडलाण वास दे इसनु जा दर्शन दे एहे गुर्मक गुरु नानक सहब जी नु संत समझ के ओहो ही प्रशन कर बेठा के जी संत दे दर्शना दा की लाब है गुरु सहब जीने कहा के तेनू किसे ने पहला दसेया नी ओ कैन लगा के दसेया तांसी किसे ने गंगा दे शनान जिन नामा आतम दसेया किसे ने एकादश्टिगा दे वर्त जिन नामा आतम दसेया परंतू मेरी तसली नी होई तां सादगरू पादशा जी आखन लगे कि एथों चार को हो जाडविच दखनवाल एक पिपड़ दा द्रख्त है ओथे तिरीत सली हो जावेगी बचन सुनके ओप्रेमी ओथे चलया गया पिपड़ दे द्रख्त ते कामा दा जूड़ा बेटा जी ओणा नाल कोई बचन नहीं हो साकदा सी बैठके वापस मोड़ा आया पादशा जी ने दूसरे दिन फेर पेजिया तां ओथे बगले आँड़ा जूड़ा बेटा सी कोई भी उत्तर ना मिलेया तीजे दिन फेर आया तां ओथे हंसां दा जूड़ा बेटा सी चाउथे दिन फिर गुरु सहभ जीदा बचन मानकी जद गया ताउथे कि इस्तरियत एक पुर्ष बैटे सन उना ने उस गुर्मक दे पैरिया अतलाई ओहो व्यक्ती उना नू पुच्छन लगा मेनू संत दर्शन दा फाल दसो ओह कैन लगे के तेनू हा लेता के पता नहीं चलिया ओह कैन लगा के नहीं जी मैनू हा लेता के किसे नहीं एक गालती जेड़ी सूझ भूज नहीं दसी ना मेनू समझाई या ओह कैन लगे के जिस वक्त तू सानू पहले दिन मिलया ता असी कामा दी जून विच पए वे सी इस दा सानू कोई पता नहीं सी होर कितना समा उस पैड़ी जून विच पए रहांगे दूजे दन असी तेरे दर्शन कीते तत असी कामा तो भगले बणगे भगले आँधे हम चिते हैं प्रंतू करनी चंगी नी उंदी मच्छिंगा डड़िंगा आद फ़्ड़के खांदे एसे परकार तीसरे दन तेरे दर्शन करके असी हांस बणगे अते चौथे दिन तेरे दर्शन करन लाड असी मनुखा देह नू प्राबत कीता होन साटिंगां सारिंगां जूना कटियां गियां होन तु सानू साथ गुरु जी पास लेके चल असी मनुखा देह तो मुक्तो के देवते बन जाना करिये गुरु नानक सहफ जी दे दर्शन करके असी देव पदवीदी प्राप्ती कर सकीये जिन मानस्ते देवते किये करत न लागी वार ऐसा सुनके अते प्रताख देखके उसनू निश्चा हो गया इसे प्रकार जिडे लोग कामा दी न्याई हन ओ अंदरों बारों पाप करन वाले अते निंदिया चुगली रूप विष्टा खान वाले हन बगलियां दी न्याई चिटे खांब पाव चिटे पेख बनाके सुरूप उपरों साफ हुंदा पर अंदरों हिर्दे विच पापां दी चित्मनी कर दे रिंदे हनसां दी न्याई हो अंदरों बारों शो दो जान फिर मानस दी न्याई औ पुर्ष इस देही द्वरा कालपुर्ख दी प्राप्ती करके इस देही को सिम्रह देव सो देही पाजहर की सेव ओ देवतात्तु प्रकाश करके प्रकाश रूप रहमदा रूप बन जान दी हन हो में मार मिलाए अन गुर के सबद तरे जिनन दी पर मेशर ने हो में हंकता मार की गुरा नाड मेल देता है ओहो साथ गुरा दे उपदेश दी कमाई करके संसार्थ मुंदरतों तरगे हन नानक सहज समायन हार आपनी कृपा करे साथ गुरू जी कथन करदे हन के जिनना होते हरी पर मेशवर वाहे गुरू किरपा दया दृष्टी करदा है ओहो सुते से दी साथ सुरू वेच समायन समाजान दिया पौडी हारे अपनी पगत कराई बड़े आई वेखालियन परमेशर नू गुरा द्वारा पगतां तू अपनी प्रेमा पगती करवा की फेर उना पगतां दी वड़े आई को संसार वेच वखोना कीती है जिस पर कार पगत कबीर जी दे समेदा राजा पंड़त विद्वान हकीम काउन सी उस्दा की नाम सी ऐसा कोई भी नहीं जान दा परंतू पावे जलायां दे कर जनम वया पर पगती दा परताप इना वड़ा सी के पगत कबीर सहब जीनू सारी दुनिया जान दी है आपनी आप करे परतीत आपे सेव कालियन पात्षा जी फर मौदेहन के आप ही उनना दे कोड़ों आपनी सेवा कालियन करोंदा है आप ही गुरू रूपों के पगतां ते आपनी परतीत करदा है अते आप ही जिग्यासू रूपों के टेहल करदा है हर पगता नो दे अनन्द थेर करी बहालेयन परमेश्वर वाहिगुरू आप ही अपने पगता नो किर्पा करकी आत्मक अनन्द बक्षि दिन्दा अते आप ही सरूप रूपी कार्वेच इस्थित करकी बहालेयन के ये बिठा दिन्दा पापियानो न देई थेर रहन चोन नर्क कोर चालेयन पापी लोकानो कदेवी स्थेर करके रहन नहीं दिन्दा ओना पापी लोकानो चोन चोन के पावखरे कड़ कड़ के प्यानक नर्कां वेचे चालेयन चला दिन्दा है सोट दिन्दा है क्योंके नर्क कोर बहुत दुख कने अकिर्त कना का थान हार पगतानों दे पियार कर आंग निसतारे अन वाहिगरू प्रमात्मा अपने संतां पगतानों अपनी प्राप्ती दा पियार सनेहे दे दिन्दा है ओनादा अंग पाक करके संसार समुन्दर तो निस्तारियन तार दिन्दा है अविद्या रूप ने सरात तो ग्यान रूपी दिन चाड़के संसार समुन्दर तो तार लिन्दा है सलोक महला पहला साथ गुरू साहिब सिरी गुरू नानक दे पाथशा जी जिस वक्त हरदवार गए तो उत्थों दे लोग शनान करके पूर्बवल चड़ दे सूर्ज दे रही अपने पितरानू पानी दे रहे सी गुरु सहभ जी गंगा विच खलोके उना तो उल्ट पच्छाँ वाली दिशानू पानी देन लग पे लोका ने साथगुरु वाल वेह के पुछिया तुसी हिंदू हो जा मुसल्मान पाथशाजी ने आख्या के असी ना हिंदू हा ना मुसल्मान हा असी तां दोना दे ही सांजे हा ऐसा सुनके उना ने पुछिया के तुसी इस पासे किस नू पानी दे रहे हो पार्षा जी ने उन्हा लोकानु पुचिया कि तुसीं किदर पानी दे रहे हो ओ कहन लगे कि असीं अपने पित्रानु पानी दे रहे महराज कहन लगे कि ओहो एथों कितनी गो दूर है उन्हा ने कहा कि ओह एथों हजारां मील लखां मील दूर हन पर तुसीं पानी किते दे रहे हो महराय सहब अखन लगे असीं करतारपुर सहब खेती भीज के आये सी ओथों दी जमीन उची उन करके में दा पानी ठहर दानी इस करके असीं सोचे आ एतों ही पेज दे ये ओ लोग कहन लगे के तो हड़ा पानी ओथे किस तरह पुझेगा पादशा अखन लगे के जे कर तो हड़ा हजारा मील लखा मील पितरा नू पानी पहुंच सगदा है तां साड़ा केत तां इतों दो सो मीलते ही है ओथे के में नहीं पहुंचेगा ऐसा सुन के ओ लोग बड़े शर्मिन दे वे उस विड़े कोई माला फड़के गो मुखी फेरन लग पे कोई सिमरना फेरन लगा उस वक्त जिसदा मान जेड़े पासे उड़ाएंगा मार रहा सी साथगरू पादशा जीने सार यां दे मान दी दशा दस देती के तो दिल्ली लोटे खरीद रहा तेरा मन प्राग राज विच गयाया किसे नू किहा के तेरा मन लहुर गयाया फेरो सारे साथगरू पादशा दे चरनी पैगे मार राज आखन लगे के तुसी सानू बौरा दस दे सी हसी तुह आनू आपने सेखनी बनोना ओ कैन लगे के नही मार राज साथों पोलोगी फेरो हु महाराज जीनु आपने इरसोही खाने विच लेगे अते बड़ी सुच्च मता दे नाल परशादा त्यार कीता साथगरू पादशा जी दे अगे पर उसके राख दिता दे कहन लगे महाराज जी इसनु शगणा करू हजूर अखन लगे तो हड़ा पोजन साथे शगन दे जोग नहीं है एप पिटेया गया है वो कहन लगे के महाराज जी एहे किस परकार पिटेया गया पादशा अखन लगे के तो हड़े चंके होते कसाइन चूडी चंडालनी चड़ गयी है अथे चंका जूठा हो गया वो लोग केंड लगे महाराज जी सानूता दखाई नहीं दे रहा कुछ किते है महाराज साहब आखन लगे तो हानू दस दे है इस परकार साथगरू पार्शा फुर्मान कर दे है इस सलोक वे साथगरू जी ने चार नीच जातिगा दे मकाबले चार पैड़िगा बाद आधतानू दसन ली ब्रह्मना वल्लों कलपिगा उया चार नीच जातिगा दिया इस तरिगा दा प्रमान दे के अंतरीव बाद आधतान वर्नन कर दिया उपदेश देता है कबद डूमनी कुदया कसायन पार निंदा काट चूहुडी मुठी क्रोध चंडाल हे पाई कबद खोटी विशे वशैनी बद रूपी डूमनी मरासन कुदया बेरह्मी नल जीवानू मारन वाडी बिर्ती रूप कसायनी कसाईधी पतनी पार पराई निंदा ए निंद्या रूपी चूडी मेल कठी करन वाली पंगन काट हिर्दे रूपी चूँके विच बैठी होई या करोध वेच मुठी लुटी होई बिर्ती चंडालन है खोटी बुद्धी रूपी डूमनी कुदया रूप कसायन पराई निंद्या रूपी चूडी ते करोध रूपी चंडालनी इते आध ही इर्दे वेचो शोब गुणाने ये लोटरिया हन कारी कड़ी क्या थिया जाँ चारे बैठी या नाल पात्षा जी फर मौदे हन कि हे पंड़तो जेडियां तुसी चंगे दे दुवाले कारी लकीना कड़ी गाई गाँ उना नाल की थिया की ओ जावेगा जहां पाव जदों चारे पिटन पाव पवित्र करन वाड़ेगा शक्तियां तो अड़े अंते करन दे साथ ही बेटिगा इसलिए तुह अड़ा चंगा पिट्र के में रह जावेगा पाव नहीं रह सकदा ऐसे बचन सोनतों बाद पंड़त अखन लगे कि साथगरू जी आप जी किरपा करके इना दी निविरती दसना करो ता साथगरू जी ने यों पुरमान की था साथ संजमी करणी कारा नावन नाव जपेही हे पंड़तो साथ बोलन रूपी संजम करो पकती रूपी शोब करणी दिया कारा लकीरा कडणीया करो अते प्रमेशर्दा नाम जपेही जपन रूपी नावन उन्दा शनान करो इसनाल एना दिन विर्तियों के हिर्दे रूपी चौंका पवित्त रतेशो दो जावेगा हे पंड तो सचे बचन बोलन करके खोटी बोध रूपी डुम्बनी संजम इंद्रिंगा दा दमन करके खोटी दया रूप कसाइन करणी पगती रूपी कार करके प्राई निन्द्या रूपी मेल कठी करनवाली पंगण चूडी यते नाम जपन रूपी इशनान करके करोध रूपी चंडालन इर्दे रूपी चौंके विचों बाहर निकल जावेगी नानक अग्या उतम सेई जे पापां पांध न देही सत्गुरु जी कथन करदेहन के ओहो पुर्ख ही प्रलोग पाव दरगाहा विच गए होए उतम स्रेष्ट मनने जान दे जेडे किसे नू पापां दी सिख्या नहीं दिन्दे जेडे पापां दे पांध रस्ते विच मांदे संकल्प रूपी पैर चलन नहीं दिन्दे महला पहला जिस वक्त फे सात्गुरु पाथशा जी ने ऐसे बचन कीते तां सारे ब्रह्मना दी लेव लाग गई अते सारे ने आलोगे गुरु सहब जी दे कोल पाई मरदाना जी बेटे सन अते आखन लगे कि हे पाथशा जी आप जी ने तां इना बगले आनू थोड़े समय वेची हंस बनाँ दिता तां गुरु पाथशा जी ने अगों मरदाना जी ने एउ उत्तर बख्शिश कीता महला पहला क्या हंस क्या बगला जा को नदर करे हे पाई की हंस है तक की बगला है अर थाथ जी में बगले दे बारों चिटे खाम बंदे पर उस दे अंदर पकांड़न दा यहे पंड़त बारों तां संदिया तरपन आद चंगे करमतां कर दे हन पर अंदर विशिया पदार था दी वाशना सी इस पर कार बगलें दी न्याई दंबी आदमियानू तात मिथे आदा वे चेचन वेचन करन वाले तात बेते महातमा रूप अंसमना दिता तां कियो गया जिसको जिस्ते उपर प्रमेशर दरिश्टी करे कर देवे ओँ पगती ग deleting मार्गते पै जान दे हन जो तिस पा वैनन का कागो हनस करे साथ गुरू जी कतन कर दे हन के जेडा उस वाह गुरू प्रमेशर न पा जावे वसनो कागों कामा तो मी हांस करे एक ये कार दिंदा है पाओडी कीता लोड़ीह कम सुखर पह आँखी है है पाई जोबी कारड़ करना लोड़ी चाहिए ओहो हरी पर मेशर पास कहना करिए आँखी है पाबर दास करिए प्रमेशर दे अगे ही जोदड़ी बेंती करनी चाहि दिया कारज दे सवार सातगुर साच साकी ए एह सातगुरां दी सची सिखिया गवाही है के ओहो हरी लोक पर लोक दे सारी कारज काम सवार दिन्दा संता सांगने दाहान अमरत चाकी ए हे पाई स्रेष्ट महात्मा जनादी संगत सारिगा निदिगादा खजाना है जिस विचो नाम अमरत चखीदा है पै पंजन महरवान दास की राखिये ऐसी अरदास बेंती करिये के हे जमन मरंदे डारनू पंजन खत्म करन वाले महरवान परमेशर जी हे वाहिगरू जी दास सेवक दी लोक पर लोक विच राकिया रखिया गरू नानक हरगुन गाए अलाख प्रबलाखिया साथगुरू सहभ जी फरमान कर दे हन के प्रमेशवर अकाल पुर्क दे सदा ही गुणा नू गवणा करिये गुणा नू गवण दाल लखन तो रहत प्रमेशवर वाहिगरू नू जान लई दा सलोक महला तीजा जी यो पेंड साब तिसका सबसे दे अदार अगे फिर साथगुरू पावन आंग कान में ते किर्पा कर रहे हन हे पाई जीवा नू सूखम स्रीर पेंड स्धूल स्रीर आद सारा को जी उसकाल पुर्क वाहिगरू दाही दिता आया जो सारे आंदे ताई चेतन सत्ता दे के आसरा देन वाला है नानक गुर्मक सेविया सदा सदा दातार सत्त गुरू जी कथन कर देहन के गुर्मुखां दी संगत करके उस परमेशर नू ही सेविया सिमरना करिए जो परमेशर हमेशा हमेशा ही दाता देन वाला हो बलहारी तिनको जिन ते आया हार नरंकार असी उनना प्यारयां तो कुर्बान जानदे हैं जिनना ने उस नरंगार अकारा तो रहत परमेशर नू मानचित करके ते उनना कीता है उनना के मोख सद उज़ले उनन नो सब जगत करे नमसकार हां उनना दे मोख लोक पर लोक वे सदा ही जासरूप वाले उजाले वाले हन पापा रूप मेरतों पाव कालक तो रहत हन उन्हा ऐसे प्यारें साब कई ये सारा संसार ही नमसकार बंदना करदा है महला तीजा साथगुर मिले ऐ उल्टी पही नावनिद खर्चे उखाव जिना दी साथगुरा नाल मिले ऐ मिलने करके संसारा कार बिर्ती उल्टी पल्ट के ब्रह्मा कारो ईया ओ प्रताख नावनिद नौ निदिगा नाम रूप नौ निदिगा नू आप खांदे हन ते हुरना नू वरताउन रूप खर्चे उखर्च दे हन अठारह सिद्ध पिछे लगिया फिर न नेज कार वस्य नेज थाए उना दे अठारह सिद्ध पिछे पाव मगर लगिया फिर दिगा अते उहु आपने नेज सुरूप इर दे रूपी कार विच थाए थाविच वास जान दे प्रमेशर दे तुरिया पाद रूपे कार विच वास जान दे अनहद तुनी साद वाज़ दे उनमान हारले वलाए उना दे हिर दे अंदर अनहद हाद तू रहत एकरा समरत नाम दी तुनवाले वाज़े वाज़ दे हन पाव अज़पा जाप परगटो जान दा नानक हार पगत तिना कै मान वसे जिन मस्तक लिखे आ तोर पाई साथ गुरू पादशा जी कहिं दे हन के उनना दे मान विच हर समें वाह गुरू दी पगती वस जान दी जिनना दे मत्य ते तुरातों ही निश्काम करमा दा लेख लेख के परमेशर ने पाद दिता पावड़ी हो टाड़ी हार प्राब खसम का हार कै दार आया चौथे पादशा तान गुरू रामदास जी दिया पावड़गा हन चौथे पादशा फर्मारे हन के मैं अकाल पुर्ख वाह गुरू दा टाड़ी जास गौण वाड़ा हो करके परमेशर दे सत संगत रूपी द्वारे ती आया अती हार अंदर सुनी पूकार टाड़ी मुखलाया हाँ मेरी परमेशर ने सत संगत द्वारा अपने साचकान अंदर मेरी पुकार फर्याद सुनी मैं नू टाड़ी जास गौन वाले नू आपने सानमुख पाव अंदर बुला लेया नाल ला लेया अती हार पुछेया टाड़ी साद के के अर्थ तू आया मैं नू टाड़ी जास गौन वाले नू कोल साद के बुला के परमेशर ने पुछेया के हे कीर्टन गौन वाले प्रेमियां किस अर्थ मतलब ली तूं आया क्यों उना कीता है अग्गों मैं बेंती कीती। नित देवो दान दयाल प्रभ हार नाम ते आया हे दयाल दया देकार परमेश्वर वाहिगरू द्यालू प्रभुजी मैंनू ए दान देना करू कि मैं निता प्रती ही तेरे नामनू ते उना करां जपना करां सेवना करां आब जपां हूरना कुणों जपामां हार दाते हार ना नाम जपाया, नानक पैनाया, सुद्ध। नाम जपाया, सुद्ध। सुद्ध। नाम जपाया, सुद्ध। नाम जपाया, सुद्ध। जिर जी काशी वेच जो चावरा महला है उत्व गंगा वेच शिनान कर ली जारे सां। उस विले रस्ते वेच एक माई को टे दी शात उपर पेटी होई दो दरिड करेई सी। उस दा एक बच्चा उसनू तांग करेया सी। जो उसनू दो दरिड करने दिन दा। उस माई ने अपने पास एक गेंद रखी होई जदो भच्चा उसनू तांग करदा। पगतकबीर जी नेड़े तो लंग रहे सन जिस वक्त दुबारा गेंद सुटी ते आपने बच्चे नु कहा कि चोक के लेके आ एक एक के माई सूत कतन लग पी गेंद रिड़ दी रिड़ दी कोठे तो थले डिग पई ते गेंदे पिछे पिछे जांदा बच्चा भी कोठे तो थले डिग पया डिगन सार ही उस बच्चे दे प्राण निकल गे बच्चे दी मौत होगी तदो बच्चे दी माँ बहुत विरलाब कर लग पी एह कुझ वेख पगतकबीर जी ने वे राग मही शब्दो चारन की ता जिमें गुरु नानक पाथशा जी ने मोती ता मंदर बूसर है स्री राग महला पहला पावन अंग 14 ते अते पंजमे पाशा जी ने क्या तू रत्ता देख कै पुत्तर कलतर सीगार स्री राग महला पंजवा पावन आंग पता ली ते ऐसे विराग में शब्दो चारन की ते हन पगत बानी विराग तो शुरू उंदी है इते जो अदवेद सरूप परमेशर या ओवंकार सारे आंदा परकाशक सात त्रैकाल अबाद सरूप गुर्जो चेतन सरूप या परसाद जो अनन्द सरूप या उसात गुरां दी किर्पा द्वारा प्रापतुंदा है सिरी राग कबीर जीयो का एक सुवान कै कारगावना इस शब्दनू पगद कबीर जीयो चारन कर दे हन इस दे विच गौनदा कर दस दे हन जेडा पहले पात्षाजी ने सिरी राग विच पहला शब्द उचारन कीता सी एक सुवान दोसानी नाल पल के पोक है सדा बयाल एक पामन अंग चोवीते सिरी राग महला पहला दाए शब्द जो असी हुण पड़िया एक सुवान दोसानी नाल एक पामन अंग चोवीते शषभत है जिस वक्त महराय सहिप जी ने तां करूपता आरन कीता सी उस वक्ते शब्द चौते कारविच उचारन कीता सी इस शब्दनू गौन वास्ते ऐसी आगया कीती गई है कि जदो सुआन कुता बोलदा है अते जिस वक्ते चांग मारदा है ओह पंचम विच बोलदा है उस दी अवाज पंचम दी है इस परकार इस शब्दनू पंचम सुर्दा गौर राक की गौन दी आगया है जिस परकार सुआन कुता अपने स्वामी दा कारनी न शड़दा उसे परकार परमेशर दी शर्ण विच सतसंगत रूपी कार विच आकी अमरत रूप बाणी नू गौना करो एक ये एक रूप परमेशर दी सुआन के ये सो नाम शर्ण दावा आन नाम आउना है पाव शर्ण मिच आले आकर के कारसत संगत विच मिलके गौना करो इस तो अगे शब्दी अरमता उन्दी है जननी जानत सुत बड़ा होत है इतनाक जानने जे देन देन अवद कटत है माता मोह विच फस्योई ऐसा जान दी है के मेरा पुत्तर उमर विच वड़ा उंदा जा रिया परंतू इतनाक थोड़ा जहा भी नहीं जान दी के जो इस दी अवद आजुआ देन देन कटती जा रिया देन देन अवद कटत है जिमें वेल नानों तुटे आया फाल किना कुछ रह सगदा है यो माता दे गरब रूपी वेल नानों तुटे आया बचा रूपी फाल किना कुछ रह सगदा है मोर मोर कर अदेक लाड तार पेखत ही जम राव हसे माता मोह विच फसी होई प्रेम सहत मोर मोरतों पाव मेरा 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 लाल मेरा कान आद शब्द कह कह के बड़े लाड प्यार कर दी है जम्राओ जम्दूतां दा राओ राओ राजा पावतर्मराज पेखत ही हस है ओ देख देख के खोशुन दा इह अन जान अपने पुत्तर नू वड़ी उमरवाडा कह रही है परन्तु यह नहीं समझ रही कि मैं इस दा काल बन के आ रही है ऐसा तैं जग पर्म पुलाया हे परमेशर ऐसा इस तरह तैं तू जग संसार पर्मा विच ला रखया है कैसे बुच जब मुहया है माया रहाओ इह जीव तेरे सरूपनू किस तरह बुच जब समझ सक देया कि में मौतनू चेते करे जब जदू तक इसदा मान माया विच मुहया विया तां इस दे अंदर वराग पैदा नी हुंदा इस जीव दा मन माया दे पदार था दी कलपना विच लगगा रिंदा इस करके जीव मुहया है माया माया विच ही मुहया है रहाओ बिस राम दे के फरमौंदे कहत कबीर शोड बिखेया रास इत संगत नेचो मरना कहत कबीर पाव पगत कबीर जी कथन कर दे हन कि हे जीव तुँ बिखेया माया विच्यां दे रास अनांदनू मिथेया जान के शड़ना कर क्योंके इस माया विच्यां दी संगत करनाल नेचो जकीनन ही आत्मक मौते मरना होगा रमया जपो पराणी अनत जीवन बाणी इन बिद पावसागर तरना हे प्राणी प्राणा तारी जीव उसर मैया रमेव वह गुरुदा नाम जपना कर क्योंके एहो नाम रूपे बाणी अननत जीवन दे देन वाली है असी अनत बेंत जीवन रूपर मेशर दी प्राप्ती वाली बाणी उचार दे हा इन बिद पावसागर तरना एस बिदी नाले संसार सागर समुंदर तों तरना होएगा जां तिस पावै ता लागै पाव जदों जीव दे निशकाम करम उस प्रमेशर नूँ पाजान ताद जीव दे अनत आ करन वेच प्रेम लग जानदा अते पर्म पलावा बिच्च हो जाए प्रेम लगने करके संसार नूँ सचा जानन दा पर्म पलेखा हिर्दे दे अंदरों चुक्या जान दा खत्म हो जान दा उपजय सहज ग्यान मत जाग गय साथगरू फर्मोंदे उपजय सहज ग्यान मत जाग गय तदू घृदेवेच आतमक शांती पैदा हो जानदिया अते ज्यान वाली आतम शैनी वुद्धी जाग पैंदिया गुर पर साद अंतर लेव लाग गै फेड गुरान दी पर साद किर्पा करके घृदेदे अंदर पर मेशर दी लेव लाग जान दिया इत संगत नाही मरना इस तरह संगत दी प्राप्ती करके जमना मरना नहीं उंदा पावावा गवन तो रहतो जाईदा हुकम पशान ता खसमे मिलना रहा उदूजा एहे साथगुरु जीदा परमेशर दे मिलन वास्ते हुकमा जेडा उसनू पशान लेंदा है उसदा खसमे मालक प्रभू नाड मिलाप उदा है रहाओ दूजा हुन दूजा रहाओ चारन कीता है पहला रहाओ चारन कर चुके सन अती उत्तर देने रेंदे सन इस करके रहाओ चारया है जित्थे अक्रा विच लिखिया हुए उत्थे रहाओ दूजा कहना है जेडा रहाओ आद दियां तुकान दे विच एका उन्दा है न ओहो एउं सम्झना चाईदा जमें सुखमनी सहब जी दे सलोकान दे एके हन उसनू रहाओ एक नहीं पड़ी दा कई पार्थी एक रहाओ पड़ दे हन जेडा हदा दे अंदर अंक उन्दा न ओ नहीं पड़ी दा अते जमें महले दा जेडा अंक है जो के हदा तो बगैर उन्दा महला पहला महला दूजा महला पंजवा नामा आद इस पर कारवचार होनी चाही दी है अते एहे एकर हाओ नहीं पढ़ना जेड़े पाठी टक साल वेच नहीं पढ़े हुए ओ एकर हाओ ही कहिंदेया सो जेड़ा एका है और हाओ दियां तुकादा ते शबदियां तुकादा वक्रा आंग समझना चाहिदा है जिनना वेच रहाओ आउधा है पर एका नहीं होंदा ओ पाठी अन जान ओते वी एक करहाओ कई जान देया इहे कहना नहीं चाहिएदा वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू सत नाम वाहे गुरू सत नाम वाहे गुरू सत नाम वाहे गुरू सत नाम वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू तन वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू तन वाहे गुरू वाहे गुरू जी का खलसा वाहे गुरू जी की फते